श्रिलंका बांगलादेश के बीच दो टीटवेंटी मैचों की सिरीज का पहला मैच कल धाका में खेला गया टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करते हुए बांगलादेश ने निर्धारित 20 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर 193 रन बनाए बांगलादेश की ओर से सौम्य सरकार ने 32 गेंदो में 51 जबकि मुश्फिक्यूर रहीम ने 44 गेंदो पर 66 रनों की पारी खेली उनके अलावा महमद उला ने शानदार 43 रन बनाए श्रिलंका की तरफ से जीवन मेंडिस ने दो विकेट चटका है तो वही धनुषका, उडाना और थिसारा परेरा को एक एक विकेट मिले 194 रनों का पीछा करने उतरी श्रिलंकाई टीम को कुशल मेंडिस और धनुषका ने बहतरीन शुरुवात दिलाई मेंडिस ने तिरपन तो वही धनुषका ने 30 रनों की पारी खेली इन दोनों बल्लेबाजों द्वारा दिलाई शुरुवात को बाकी लंकाई बल्लेबाज ने भी बरकरार रखा और लंकाई टीम ने 16.4 ओवर में ही लक्षे हासिल कर लिया इस दोरान बांगलादेश की ओर से नजमुल इसलाम ने दो जबकि रूबल और अफीव को एक-एक विकेट मिले एनमेफ न्यूस की रिपोर्ट